Hello friend, welcome to my YouTube channel excellent success group. तो फ्रेंड आज हम डिस्कस करेंगे क्लास 10 में चैप्टर 12 exercise 12.1 का क्वेश्चन नंबर 2। बोला गया the radii of a two circle 8 centimetre and 6 centimetre respectively. Find the radius of a circle having the area equal to the sum of the area of a two circle. बोला ये गया है कि दो सर्कल है जिनकी रेडियस दे रखी है मेरे को, एक की रेडियस है 8 सेंटीमीटर, मान लो ये R1 दे रखी है मेरे को 8 सेंटीमीटर, ठीक है, और कोई दूसरा सर्कल है जिसकी रेडियस दे रखी है 6 सेंटीमीटर, ठीक है, इसकी R2 मान ली ये 6 सेंटीमीटर। बोला गया इन दोनों का एरिया अगर प्लस कर दिया जाए तो ये इक्वल होता है किसी तीसरे सर्कल के एरिया के इक्वल होता है, ठीक है। तो बताओ इस सर्कल की रेडियस कितनी होगी, इस सर्कल की मेरे से रेडियस पूछी गई है। बोला गया इन दोनों का एरिया इक्वल है इसके एरिया के, ठीक है। इसे मान लिया C1, इसे C2 मान लिया, इसे C3 मान लिया। तो फ्रेंड हमारे पास क्वेश्चन में जो गिवन इन्फॉर्मेशन है वो मैं लिख देता हूँ। मेरे पास गिवन है रेडियस यानी कि त्रिज्या, ठीक है, यानी कि C1 की रेडियस कौन है R1, जो कि कितनी दे रखी है 8 सेंटीमीटर। R2 मेरे को दे रखी है 6 सेंटीमीटर जो कि C2 की है, और C3 की रेडियस कौन है R, जो कि मेरे को निकालनी है, ठीक है फ्रेंड। इसके बाद मैं लिखूंगा अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, ठीक है, हिंदी में लिखूंगा प्रश्नानुसार। फ्रेंड क्वेश्चन में क्लियरली बोला गया है कि एरिया C1 का प्लस एरिया C2 का इक्वल है एरिया C3 के, ठीक है फ्रेंड, इसके इक्वल है। अब basically area of a circle क्या होता है, जिसको मैं यहाँ लिख देता हूँ area of circle. Area of circle का फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर, यानी कि वृत्त का क्षेत्रफल, वृत्त का क्षेत्रफल। तो C1 का एरिया क्या हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, are कौन सी 1 वाली, इसका area pi r square, r कौन सी सेकंड वाली, इसका area pi r square, r कौन सी कैपिटल वाली। दोनों में पाई कॉमन आ रहा है, कॉमन ले लिया, R1 का स्क्वायर R2 का स्क्वायर पाई are का स्क्वायर, पाई से पाई कैंसिल हो गया। अब स्मॉल R1 कितना है 8, 8 का स्क्वायर, ये वाले कितनी है 6 का स्क्वायर, कैपिटल आर मालूम नहीं है। अब 8 को स्क्वायर का मतलब क्या है, 8 को 8 से मल्टीप्लाई करना, 8 8 ज़ा 64, 6 6 ज़ा 36, आर स्क्वायर, दोनों को प्लस किया कितना आया 100 आया, ठीक है। इसके ऊपर स्क्वायर हटेगा, सामने वाले पे रूट, 100 को हम क्या लिख सकते हैं 10 इंटू 10, ठीक है, इन दोनों में से बाहर कौन आएगा, 10 आ जाएगा। तो यानी कि नए सर्कल की जो radius होगी वो कितनी होगी, 10 सेंटीमीटर होगी। ठीक है फ्रेंड, और इसी के साथ मेरा क्वेश्चन नंबर 2 यहाँ पे कंप्लीट होता है। उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन नंबर 2 आपको समझ में आया होगा। अगर फ्रेंड वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक का बटन जरूर दबाएं और नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ठीक है फ्रेंड, तो मिलता है अगली वीडियो के अंदर। Okay, bye bye, thank you.